Hi everyone, I am doctor Neha Joshi. मैं एक आयुर्वेद चिकित्सक हूँ, साथ में सरकारी डॉक्टर भी हूँ। मेरे YouTube channel doctor Neha Joshi care clinic में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ शुक्र बढ़ाने के या मार्केट में सेक्स पावर बढ़ाने के, क्योंकि लोगों के हिसाब से शुक्र पावर और सेक्स दोनों एक ही चीज़ है। तो शुक्र को बढ़ाने के जितने भी आयुर्वेदिक मेडिसिन आती हैं, दवाइयाँ आती हैं, कितनी भी अच्छी कंपनी की हों, इनके पीछे क्या लॉजिक है, आयुर्वेद इस मामले में क्या कहता है, मैं थोड़ा सा आपके साथ ना बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करूंगी, जिससे कि आयुर्वेद के नाम पे आप बेवकूफ़ ना बने। सेक्स पावर एक ऐसी औषधियाँ हैं जिसके नाम पे सिर्फ और सिर्फ गोरख धंधा ज़्यादा चलता है। तो मैं कोशिश करूंगी कि आयुर्वेद के जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं वो आपके साथ क्लियर करूं, जिससे कि आप अपनी लाइफ को ज़्यादा बेहतर बना सकें, बेवकूफ़ ना बने, आपकी पर्सनल लाइफ और सेक्सुअल लाइफ दोनों अच्छी रहे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर फ्राइडे के लिए आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ हैशटैग माई क्वेश्चन लिखकर कमेंट ज़रूर करिए। हैशटैग माई क्वेश्चन में कोई भी स्पेस नहीं देना है, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि आयुर्वेद में सेक्स पावर या फिर ऐसी औषधियों का वर्णन कहाँ कहाँ पे मिलता है। आयुर्वेद में चूंकि सेक्स को बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट माना गया है, ठीक है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये जो इंसान की चार इच्छाएं होती हैं, ये सारी की सारी इच्छाएं ये सेक्स के, के ऊपर ही निर्धारित है। मतलब अगर किसी इंसान की सेक्सुअल लाइफ ख़राब रहेगी, किसी इंसान की आरोग्यता अच्छी नहीं होगी, उसकी पर्सनल लाइफ में बहुत सारी टेंशन रहेंगी, तो फिर ऑब्वियसली ना ही उसका धर्म में मन लगने वाला है, ना ही उसका कोई काम में मन लगने वाला है। और धर्म में, अर्थ में, काम में, इन सारी चीज़ों में मन नहीं लगेगा तो मोक्ष की प्राप्ति तो होने से रही। तो इसलिए आयुर्वेद में इनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोला गया है। आयुर्वेद में जनरली एक पूरा एक चैप्टर बना के रखा गया है, काफ़ी बड़ा और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, जिसको वाजीकरण बोलते हैं। वाजीकरण का मतलब यही है, सेक्स को, सेक्स पावर बढ़ाने वाली जितनी औषधियाँ होती है, इसको चार पार्ट में डिवाइड कर रखा है। इन चार पार्ट में अलग अलग उद्देश्य के हिसाब से मेडिसिन दे रखी है। कुछ मेडिसिन होती है जो जनरल बॉडी को इम्प्रूवमेंट करने का काम करती है, कुछ सेक्स पावर बढ़ाने का काम करती है, कुछ संतान उत्पत्ति में सहायक होती हैं, और कुछ सेक्स से पहले और बाद में क्या-क्या इंसान को करना चाहिए, किस तरीके से, क्या पोजीशन से, कौन से नक्षत्र में, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें बहुत डिटेल में बता के रखी हुई हैं। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो बहुत सारे लोग मिस कर जाते हैं, वो मैं आपको बता रही हूँ कि जो वाजीकरण अध्याय है, यानी कि सेक्स पावर बढ़ाने की जितने जो भी टॉपिक दे रखे हैं, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चैप्टर दे रखा है, वो है रसायन वाजीकरण। पहले है रसायन और उसके बाद में आता है वाजीकरण। अगर आप वाजीकरण औषधियों का उपयोग करेंगे, <laughs> मेरा डॉग बीच में आ गया, मेरे को सो जा प्लीज ना यार, वीडियो शूट करने दे, सो जा सो जा, सो जा। <laughs> रात चलो यार, मैं क्या बता रही थी आपको, आगे रसायन वाजीकरण। सभी संहिताओं में आयुर्वेद की जितनी संहिताएं हैं, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, वाग्भट, जितनी भी आचार्यों ने जो भी संहिता लिखी उन्होंने पहले रसायन का वर्णन किया है और हमेशा बोला गया है कि रसायन का जब आप सेवन कर लो तो ही आपको वाजीकरण का सेवन करना चाहिए। अब रसायन का सेवन मतलब क्या है? रसायन का सेवन है आपकी बॉडी को ओवरऑल हेल्थी बनाए रखने का काम। वो सारी औषधियां जो कि आपके शरीर को ऊपर से लेकर नीचे तक पूरे आपकी स्किन को, आपके वाइटल ऑर्गन को, आपकी किडनीज को, आपके दिमाग को, आपके मन को, आपके हार्ट को, आपके ब्लड सर्कुलेशन को, इन सारी चीज़ों को जो सही करने का काम करती हैं उन औषधियों को रसायन बोला जाता है। जब आप रसायन का सेवन कर लेते हो, जब आपके वाइटल ऑर्गन बहुत अच्छे हो जाते हैं, जब आपको बॉडी में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन नहीं है, आपको बीपी की प्रॉब्लम नहीं है, आपको थायराइड नहीं है, आपको ब्लड प्रेशर नहीं, आपको टाइप ये डायबिटीज़ नहीं है, आपको थायराइड नहीं है, ये सारी जितनी भी प्रॉब्लम होती है, आपको और कोई हार्मोनल प्रॉब्लम नहीं है, जब ये सारी चीज़ें आपकी ठीक हो जाएं, जब आपका शरीर पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाए, तो स्वस्थ व्यक्ति को अपने शुक्र को बनाए रखने के लिए वाजीकरण औषधियों का सेवन करना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पहले आपके शरीर को स्वस्थ करने के लिए बोला गया है, उसके बाद वाजीकरण औषधियों का सेवन करने के लिए बोला गया है। और साफ-साफ लिखा है कि जो अस्वस्थ व्यक्ति, जो व्यक्ति जो स्वस्थ नहीं है, अगर वो वाजीकरण औषधियों का सेवन करेगा, अगर जो व्यक्ति अस्वस्थ है वो व्यक्ति अपने सेक्स पावर बढ़ाने वाली औषधियों का सेवन करेगा, तो उसके लिए एक चीज़ बोली गई है कि जैसे कच्चा आम जो रहता है ना, कच्चे आम से अगर आप रस निकालने की कोशिश करोगे तो वो आम खराब हो जाएगा, रस भी नहीं निकलेगा। तो यही चीज़ बोली गई है कि अगर आप अस्वस्थ हो तो आपकी हालत बिल्कुल कच्चे आम की तरह होने वाली है। अगर आपका शरीर मजबूत नहीं है और आप सेक्स पावर बढ़ाने वाली औषधियाँ लोगे तो उससे आपकी बॉडी में और ज़्यादा साइड इफेक्ट आएगा। अब दूसरी एक बात मैं क्लियर करती हूँ, यहाँ जो वाजीकरण के नाम पे औषधियाँ आपको देते हैं, वाजीकरण का मतलब होता है स्वस्थ व्यक्ति के शुक्र को बढ़ाने वाली औषधियाँ। इसका मतलब शुक्र कम से बिल्कुल नहीं है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। बहुत सारे इवन आयुर्वेद डॉक्टर्स को भी ये चीज़ नहीं क्लियर है, ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजन हो जाता है। शुक्र का कम होने का मतलब होता है शुक्र क्षय, जिसे राजयक्ष्मा में बता के रखा गया उन्होंने। शुक्र क्षय एक बीमारी है जिसके प्रॉपर ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, लेकिन शुक्र बढ़ाने की जो औषधियाँ जो आपको दुनिया भर के मेडिकल और दुनिया भर के आयुर्वेद डॉक्टर और फार्मेसी आपको सेंड करते हैं, बताते हैं, आपको मोबाइल पे ईमेल करके और दुनिया भर की ये सारी चीज़ें करके आपके साथ प्रचार प्रसार करते हैं इन औषधियों का, ये औषधियाँ गलत हैं, क्योंकि ये ऐसे व्यक्तियों को टारगेट करती हैं जिनका शुक्र ऑलरेडी कम है। अगर आपके शरीर में शुक्र संबंधित कोई व्याधि है और तब आप ऐसी औषधियों का सेवन कर रहे हैं जो कि आपकी सेक्स करने की इच्छा को बढ़ाते हैं, तो आप और ज़्यादा बीमार पड़ने वाले हैं।
मैं आपको एक अपना एक किस्सा सुनाती हूँ। मैंने एक डॉक्टर, एक पेशेंट मेरे पास आए थे इसी सेक्सुअल प्रॉब्लम के लिए, तो मैंने अपने जो आयुर्वेद कम्युनिटी है बाकी डॉक्टर्स उनसे डिस्कस किया कि कोई आयुर्वेद की ऐसी मेडिसिन कौन कौन सी है जो कि व्यक्ति के मतलब इस रोग को ठीक कर दें। उस व्यक्ति को ये प्रॉब्लम थी कि धातु दुर्बलता थी, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो रहा था, इस तरीके की प्रॉब्लम। तो बहुत सारे आयुर्वेद डॉक्टर ने अपने अपने नुस्खे बताए कि अश्वगंधा दो, कोई बोल रहा है अकर करा दो, कोई गोक्षुर बोलता है, कोई शिलाजीत बोलता है, जो आप लोगों ने सुने होंगे जितने भी आयुर्वेदिक मेडिसिन आती हैं लगभग वही सारी मेडिसिन उन्होंने बताई। एक आयुर्वेद के बहुत बड़े अच्छे डॉक्टर, बहुत विख्यात, उनको बोलूँगी कि उन्हें शास्त्र का बहुत बड़ा ज्ञान है, बहुत अच्छा ज्ञान है, उन्होंने मुझसे एक सवाल पूछा और वो सवाल मैं आपको बता रही हूँ। मान लीजिए, अब छोड़ दो शुक्र वाली व्याधि तो अभी छोड़ दो, मान लो किसी व्यक्ति को कहीं खुजली हो रखी है, कोई दाद खाद खुजली हो रखी है और वो खुजा खुजा के खुजा खुजा के परेशान है, बिल्कुल पूरे शरीर में खुजली हो रखी है, तब आप वहां पे मेडिसिन कौन सी देंगे? अगर किसी व्यक्ति को दाद हो जाए, उसमें बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तो मेडिसिन लोग क्या देते हैं? ऐसी मेडिसिन देंगे जो कि खुजली को कम करे और साथ ही पेशेंट को बोलेंगे कि भाई खुजलाना मत, थोड़ा कंट्रोल करो, खुजाओगे नहीं तो आराम जल्दी पड़ेगा। जिन लोगों को शुक्र कम हो रखा है, जो बार बार मस्टरबेशन करते हैं, उनको सेक्स की खुजली हो रखी है, उनको सेक्स एडिक्शन हो गया है। जिस व्यक्ति को सेक्स एडिक्शन हो गया है उस व्यक्ति को आप और ऐसी औषधियां दोगे जो कि सेक्स पावर को और बढ़ाए और सेक्स करने की इच्छा को बढ़ाए, तो क्या होगा? जैसे खुजली इंसान खुजा खुजा के अपना खून निकाल डालता है, जिसको दांत खाद खुजली हो जाए वो बस खुजाता रहता है और खून निकल आता है, खुजली बढ़ती जाती है। वैसे ही अगर आप इन औषधियों का सेवन करोगे तो आपकी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाएगी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर किसी व्यक्ति को शुक्र कम है तो शुक्र बढ़ाने की औषधियां मत लो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस चीज़ का बिल्कुल बहुत अच्छे से ध्यान रखो, बिल्कुल मत लो। अगर आपको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो रहा है, अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो रहा है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको किसी प्रकार की और सेक्स संबंधित व्याधि हो रखी है, तो शुक्र बढ़ाने वाली, वीर्य बढ़ाने वाली कोई औषधि मत लो। सबसे पहले आपको अपने ये बेसिक चीज़ों को सुधारना पड़ेगा, इन चीज़ों को। अब जिस व्यक्ति ने पिछले आठ साल दस साल से मस्टरबेशन किया है, एक दिन में दो दो तीन तीन बार मस्टरबेशन करते हैं, पॉर्न मूवीज देख रहे हैं, चौबीस घंटे दिमाग में सेक्स घूमता रहता है, हर लड़की को देख के सिर्फ यही ऊटपटांग ख्याल आते हैं, किसी के बूब्स के ऊपर नजर जाती है, किसी के हिप्स के ऊपर नजर जाती है, दिमाग में सिर्फ गंदे ख्याल रहते हैं, तो आपको सेक्स का एडिक्शन है, आपको सेक्स की खुजली हो रखी है, आपको दिमाग में केवल चौबीस घंटे सेक्स घूमता है, जो कि गलत है। ऐसी कंडीशन में अगर आप और सेक्स बढ़ाने की औषधि लोगे तो आपसे आपको केवल नुकसान होगा। अब आप लोग मुझसे पूछोगे कि भाई करना क्या है, चलो भाई हमने गलतियां कर ली, हमने पास्ट में गलतियां कर ली, अब हम उसको सुधारना चाहते हैं, अब हमको चाहते हैं कि हमारी सेक्सुअल प्रॉब्लम है वो सही हो, तो अब भाई अब करना क्या है? सबसे पहली चीज़ तो आपको अपनी बॉडी की इंटरनल health के ऊपर ध्यान देना है।
इंटरनल health के ऊपर ध्यान देने का मतलब है कि आपको हाई न्यूट्रिशन वाली डाइट लेनी है। हाई न्यूट्रिशन डाइट, रोटी, सब्जी, दाल, चावल, चार चीज़ें आपको लेनी है। पर डे एक फल लेना है, फल कोई भी लें, बदल बदल के लें, लेना ज़रूर है, ठीक है। ये हुआ पहला। दूसरी चीज़ है, अच्छी नींद की मेडिसिन लेनी है। नींद अच्छी आएगी, दिमाग शांत रहेगा, दिमाग रिलैक्स रहेगा, सेक्स के थॉट कम आएंगे। अच्छी नींद के लिए आप हिमालय कंपनी की तगर मेडिसिन का प्रयोग करें, सेफ मेडिसिन है, एडिक्शन नहीं लगता, नींद भी अच्छी आती है, आयुर्वेदिक तरीके से नींद आती है, मतलब बॉडी को अंदर से पैसिफाई करके, शांत करके नींद लाती है, कोई आपको हिप्नोटाइज करने का या कोई हेलुसिनेशन वाली हरकतें इससे नहीं होती हैं, तो आप बिल्कुल सेफ है, इसका प्रयोग करें। हिमालय कंपनी की तगर। ब्राह्मी मेडिसिन लीजिए, शंख पुष्पी लीजिए, जो कि आपके दिमाग को शांत करने का काम करते हैं, आपका जो दिमाग के ऊपर कंट्रोल ख़त्म हो गया है उसको एक्टिवेट करने का काम करते हैं। तो ऐसी मेडिसिन लीजिए जो आपके दिमाग को हल्का करें, है ना। ब्राह्मी का सेवन करिए, शंख पुष्पी आती है, और भी मार्केट में जितने आपको ब्रेन टॉनिक मिलेंगे उनका आप प्रयोग करिए। सेक्स टॉनिक का प्रयोग मत करिए, ब्रेन टॉनिक का प्रयोग करिए। दिमाग पे कंट्रोल होगा, दिमाग पे जो गलत विचार आ रहे हैं उन पे कंट्रोल होगा, तो सेक्स पे कंट्रोल तो ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके बाद पेट साफ करने के लिए मेडिसिन ज़रूर लेनी है। ये बड़ा अजीब सा तरीका, एक कॉन्सेप्ट है, मॉडर्न वालों को पता नहीं, आयुर्वेद में लेकिन बिल्कुल बताया गया है कि अगर आपका पेट साफ रहेगा, अगर आपका वायु का अनुलोमन होगा, वायु का अनुलोमन होने का मतलब यह है कि वायु अपनी सामान्य गति से आपके शरीर के अंदर रहेगी। जो वात पित्त कफ बताए गए हैं, वात अगर सामान्य रहती है तो गलत विचार कम आते हैं। तो विरेचन औषधि का प्रयोग जरूर करना है। विरेचन औषधि त्रिफला का प्रयोग करें। त्रिफला का प्रयोग करेंगे पेट साफ रहेगा। त्रिफला साथ साथ में रसायन भी है, तो आपका लिवर भी वापस एक्टिवेट होगा, आपकी इंटेस्टाइन भी प्रॉपर तरीके से काम करेंगे, आप जो खाना खाएंगे वो एब्जॉर्ब अच्छे तरीके से होगा, तो इससे आपका शरीर अंदर से हष्ट पुष्ट होगा। आप ये सारी मेडिसिन लीजिए, आप सेक्स पावर को बढ़ाने वाली कोई मेडिसिन नहीं लीजिए। जितना हो सके सेक्स को अवॉइड करिए। सेक्स को अवॉइड करने की जो एक्टिविटी होती है वो एकदम से नहीं हो सकती, वो धीरे धीरे अवॉइड करिए। अपने दोस्त दोस्त तुरंत बदल डालिए। जो दोस्त खराब है भाई उनसे तो बिल्कुल तौबा कर लो, लड़ाई कर लो उनसे, नहीं मिलना उनसे, कुछ भी करके बहाने करके लड़ाई कर लो, अपने फ़ायदे के लिए उन, उन लोगों से दूर हो जाओ जो आपसे गंदे जोक्स करते हैं, गंदी बातें करते हैं, ऊट पटांग चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं, उनसे थोड़ा सा दूर रहो। गलत मूवीज़ देखना बिल्कुल बंद कर दो। बहुत सारे लोग तुरंत बंद नहीं कर पाएंगे, तो धीरे धीरे करके आप बंद करो। पहले दिन अगर रोज़ थोड़ी मूवी देखते हो तो दो दिन में एक बार, फिर तीन दिन में एक बार, फिर हफ्ते में एक आध बार, फिर पंद्रह दिन में एक बार, ऐसे करते करते उसको दूर करो। मस्टरबेशन भी इस तरीके से कम करते जाओ। जब आप हेल्दी खाना खाओगे, पेट साफ करने वाली औषधि लोगे, नींद प्रॉपर लोगे और दिमाग को शांत करने वाली औषधि लोगे, ये सारी चीज़ें आप करोगे तो आपका दिमाग शांत होगा। आपके शरीर में जो सत्व गुण का विकास होता है वो होगा, क्योंकि शरीर जो होता है सत्व रज और तम से मिलकर बना होता है। सेक्स का एडिक्शन होना तामसी प्रवृत्ति है।
अब आपको तामसी चीज़ें ख़त्म करके सात्विक गुण विकसित करना है। तो सात्विक गुण विकसित करने के लिए ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। जब आप ये सब करोगे तो दिमाग आपका शांत होगा, गलत थॉट आने कम होंगे। गलत थॉट आने कम होंगे तो ऑटोमेटिकली आपके सेक्सुअल पावर में अंतर आएगा। एक चीज़ और, इन चीज़ों में दो चार दस दिन से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आपको ठीक होने में टाइम लगेगा, आठ महीने, दस महीने, एक साल, डेढ़ साल तक लग सकता है। इतना पेशेंस अगर रख लोगे तो पूरी आगे की ज़िंदगी सुधर जाएगी। इतना पेशेंस नहीं रख पाओगे तो आगे की ज़िंदगी का तो भूल ही जाओ सुधरना। मैं आपको एक बात बताती हूँ कि ये जो बीमारी के पेशेंट होते हैं ना, लगभग ठीक नहीं होते हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें डॉक्टर का सक्सेसफुल रेट होता है ना कि वो डॉक्टर बहुत बढ़िया है, वो चीज़ बहुत ही कम होती है। क्योंकि कारण ये है कि पेशेंट के पास में ना, पेशेंट के पास में पेशेंस नहीं होता, बिल्कुल धैर्य नहीं होता उनके पास में। लेकिन इतना तय है कि जो पेशेंट ठीक हो जाते हैं उनकी लाइफ सुधर जाती है, उनकी फैमिली लाइफ सुधर जाती है। मेरे कुछ पेशेंट हैं जो अब आते हैं मेरे पास में दिखाने के लिए, किसी बात के लिए आते हैं, तो पहले वो अकेले आया करते थे, अब वो अपनी वाइफ के साथ में, अपने बच्चों के साथ में आते हैं। उससे दिखाई देता है उनके चेहरे से कि उनकी आपसी हस्बैंड वाइफ की आपसी रिलेशनशिप, आपसी रोमांस उनका बहुत अच्छा है। वो अब खुश हैं, वो एक दूसरे की फीलिंग्स को समझने लगे हैं, एक दूसरे की इज्जत करते हैं, सेक्सुअली खुश हैं, इमोशनली खुश हैं, क्योंकि सेक्स का ना बहुत कुछ रिलेशन इमोशन से होता है। तो अगर आप इन सारी चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपको कोई मेडिसिन की ज़रूरत ही नहीं रहेगी, आपका दिमाग सही हो जाएगा। और जितनी गलत आदतें हैं आपकी या जो भी आपकी सेक्सुअल प्रॉब्लम है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन, शिश्न का पतला होना, मोटा होना, लंबा होना, छोटा होना, टेढ़ा होना वगैरह वगैरह, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, सारी की सारी अपने आप सही हो जाएंगी। टाइम लगेगा, ध्यान रखिए। मेडिसिन, कोई स्पेसिफिक मेडिसिन आपको नहीं लेनी है। फिर से रिमाइंड करा दूं, दिमाग को शांत करने के लिए जितनी भी मेमोरी बूस्टर आते हैं, जिनमें ब्राह्मी पड़ा होता है, शंखपुष्पी पड़ा होता है, आप कोई भी ये वाली मेडिसिन लीजिए। पेट साफ करने के लिए त्रिफला का प्रयोग करिए, ठीक है, दो चीज़ें हो गई। उसके बाद आपको क्या करना है, एक्सरसाइज करनी है, वो मैं वही बताना भूल गई। एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक्सरसाइज ज़रूर करिए। एक्सरसाइज से मसल्स स्ट्रेंथ बनी रहती है, निगेटिव एनर्जी बॉडी से बाहर निकल जाती है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, बॉडी में जनरली हेल्दी फीलिंग आती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगे, न्यूट्रिशन का ध्यान रखिए, हेल्दी डाइट लीजिए और गलत संगति को बिल्कुल छोड़ दीजिए। ये सब अगर आप करोगे ना तो आपकी सारी चीज़ें अपने आप से ही हो जाएंगी। चलो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अगर फ्राइडे के लिए कोई सवाल है तो प्लीज़ हैशटैग माई क्वेश्चन लिखकर कमेंट जरूर करिए। कोई और health इशू है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। बाकी मेरे वीडियो दूसरे बार शेयर करना मत भूलिए प्लीज़ यार, मेरे वीडियो शेयर ज़रूर किया करो, ज़रूरत है। मैं एक अच्छा काम कर रही हूँ और मुझे लगता है कि अगर लोगों में जनरली अवेयरनेस आएगी health के लिए, क्योंकि मेडिकल लाइन में ना बेवकूफ़ बनाने वाले बहुत हैं, तो प्लीज़ दूसरों के साथ शेयर करो। मतलब अच्छी चीज़ें दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करनी चाहिए, उनको भी तो पता चले, दूसरों को भी, बेचारे वो भी बेवकूफ़ बन रहे होंगे। और भी जो आपके फ्रेंड्स हैं ना वो भी बेवकूफ़ बनते होंगे किसी ना किसी, कभी कोई डॉक्टर झोला छाप डॉक्टर बेवकूफ़ बना लेते हैं, कभी कोई बड़े डॉक्टर किसी और चीज़ के नाम पे बेवकूफ़ बना लेते हैं। तो प्लीज़ यार दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करो।
चलो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.